हाई हिल्स पहलने के कारण हुआ ऐसा कि आक्ट्रस बाल बाल गिरते वे बची लेकिन उन्होंने कुछ को संभालिया बस इतनी ही देर में उनके साथ चल रहा एक फैन उन्हें बचाने के लिए जब आगे आया प्रो आक्ट्रस ने उसको काफी आटिट्यूड दिखाया जिसके ही नहीं बस की इस रोल को अदा कर इन्होंने घर घर में अपनी पहचान भी बनाई थी शोहिब इबराहिम संग दिपका ककर की दूसरी शादी है दोनों खुश भी है साथ में कई यूट्यूब वीडियो भी बनाती रहते हैं हाली में शोहिब को उनके एक बहतरिं काम के लि लेकिन जब दिपका ककर बाहर आ रही थी तो एक गड़े में उनका पैर चला गया हाई हिल्स पहरने की कारण ऐसा हुआ अलाकि आक्टरस ने खुद को संभाल लिया बस इतनी ही देर में उनके साथ चल रहा एक फैन उनने बचानी के लिए जब आगे आया तो दिपका ककर को उसने हाथ पकड़ा तो एक्टरस संबलते संबलते उसके उपर गुसा ही होने लग गई पहले तो उनसे कहा कि ठीक है ठीक है मैं ठीक हूँ लेकिन मुझे इस तरह तच मत करो दिपका ककर के चेहरे पर हलका गुसा साफ देखा जा सकता है इस शक्स खुद को इसके बाद एक एक्टरस का ये वीडियो अब तेजी से वाइरल हो रहा है जहां लोग उन्हें शोशल मीडिया पे जम कर ट्रोल भी कर रहे हैं इसकी बाद एक्टरस दिपिका ककर ने पैपराजी से कहा कि एवार्ड लेकर वो शक्ष जाने की श्रव इबराहिम पीछे आ रहे हैं आप यूजर दिपिका ककर को अब घुसे करने को लेकर ट्रोल भी करने लग गए हैं एक शोशल मीडिया यूजर ने एक्टरस को ट्रोल करते वे लिखा कि कैसी एक्टरस है एक तो उस शक्स ने इन्हें गिरने से बचाया और ये उसी पर घुसा करने लगे भलाई का तो जमाना ह नहीं रहा तो वही दूसरे यूजर ने उन्हें शोशल मीडिया पर लटारते वे वीडियो ब्लॉग को लेकर कहा कि वीडियो ब्लॉग में इतनी अच्छे बढने की कोशिश करती है और रियल लाइफ में जो मदद करता है उनको ही आग दिखाती है वह क्या एटिट्यूड है मैडम सेम अंदास वीडियो ब्लॉग में भी रखती तो मज़ा आता ऐसे में लोग अब जम कर देपिका ककड को उनकी इस एटिट्यूड के लिए ट्रोल कर रहे हैं वह आपको पता दे कि हर कोई उनकी इस एटिट्यूड को लेकर उन्हें काफी बुरा भला कह रहा है हाल कि रहे देपिका ककड को लेकर आप क्या कहेंगे उनकी इस एटिट्यूड को लेकर आप क्या कहेंगे वेल कमें सेक्शन बताना बिलकुए भी न भूले और हमारे चैनल को ज़रू सब्सक्राइब करें